Students, this is video number 11 of electromagnetic induction. The topic is same, the motion EMF. कुछ और प्रॉब्लम्स करेंगे इस पे। This is the question. अब इसमें क्या देख रहे हो आप कि एक स्क्वायर कॉइल है जो इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एंटर करेगी, जिस मैग्नेटिक फील्ड की विड्थ आपको डी दी गिवन है। आपको फाई टी वर्सेस टी का ग्राफ ड्रॉ करना है और ये वी वेलोसिटी के साथ अंदर एंटर कर रही है, वी वेलोसिटी के साथ अंदर एंटर कर रही है। ठीक है, तो आपको इसका ग्राफ ड्रॉ करना है। ग्राफ ड्रॉ करने से पहले आपको कुछ चीज़ें इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि कुछ देर के बाद, ठीक है, कितनी देर के बाद, टी टाइम के बाद, टी टाइम के बाद इसका ये इतना अंदर होगा पोर्शन, मैं ऊपर बना देता हूं आपको। जिस समय इतना पोर्शन अंदर होगा, जिस समय इतना पोर्शन अंदर होगा, उस समय एल वेक्टर क्या होगा, क्योंकि उस समय ना आपका जो कॉइल है वो सिर्फ इतनी पिक्चर में है, देखो ये वाली इतनी, ठीक है, इतनी। अब इतने पोर्शन का एल वेक्टर कहां है, अगर मैं ऐसे बोलूं आपको, चलो यहां बनाता हूं, इतने पोर्शन का एल वेक्टर कहां है ये, तो इसका भी एल वेक्टर कहां होगा, इसका एल वेक्टर भी ये है, ये कितनी, कितनी लेंथ है इसकी, एल, क्योंकि एल है, ये स्क्वायर है एक, इसलिए यहां पे जो ईएमएफ डेवलप होगा इतने पोर्शन के अंदर जाने से, इतने पोर्शन के अंदर जाने से जो ईएमएफ डेवलप होगा इस एल पोर्शन में, that will be EM, direct EMF की बात कर रहे हैं, डायरेक्ट ईएमएफ की, फ्लक्स की बात भी कर सकते थे, फ्लक्स की हमने की हुई है बात पहले भी, ठीक है। यहां पे फ्लक्स कितना इसके साथ एसोसिएटेड होगा इतने पोर्शन के साथ, कितना मैंने आपको बताया था। मैग्नेटिक फील्ड बी है, मैग्नेटिक फील्ड बी है मल्टीप्लाइड बाय एरिया, एरिया कितना है, ये कितना पोर्शन अंदर गया, वी टी इंटू एल, ये आ गया with respect to time flux ऐसा होगा। अगर आप ईएमएफ डायरेक्ट निकालना चाहते हो तो ईएमएफ कितना होगा, मैंने आपको बोला एक तरीका वो वाला, इसको डिफरेंशिएट कर लो, सीधा आंसर आ गया बी एल वी, वही सेम आंसर आया जो हमने उधर निकालना था, एल डायरेक्ट लेके। मोशन ईएमएफ और ये दो चीजें मैं आपके साथ साइमल्टेनियसली डिस्कस कर रहा हूं। मोशन ईएमएफ से ही हम ये वाली चीजें भी प्रूव कर रहे हैं। अब इसके ग्राफ की जब टर्न आएगी कि इसका ग्राफ कैसा बनेगा, तो वो, वो ये आ गया फ्लक्स का ग्राफ। उसके बाद जब ये पूरा एंटर कर जाएगा अंदर, जिस समय ये वाली कंडीशन आएगी, जब ये वाली कंडीशन आएगी, जब ये पूरा अंदर एंटर कर गया, इधर ही इधर ही, जरूरी नहीं इतनी दूर जाके, इधर ही एंटर कर गया पूरा, ऐसे स्क्वायर नहीं बन रहा है, ऐसे एंटर कर गया, कितनी देर के बाद ये पूरा एंटर कर जाएगा? बड़ा सिंपल है, L upon L upon V. इतनी देर के बाद T equal to L upon V में ये पूरा पूरा का पूरा स्क्वायर अंदर एंटर कर जाएगा, क्योंकि कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा इसको, एल, एल अपॉन we क्या हुआ टाइम, तो एल अपॉन we time में ये पूरा स्क्वायर अंदर चला जाएगा, ठीक है। फिर टी इक्वल टू जीरो से लेके इसको कितना टाइम लगेगा पूरा यहां तक पहुंचने में, इतने पोर्शन तक आपका जो ये है ईएमएफ है वो जीरो रहेगा यहां से लेके यहां तक, और फ्लक्स आपका कांस्टेंट रहेगा। Flux passing will be constant, flux अगर कांस्टेंट है तो d phi by d t constant, तो इसलिए इतना टाइम। अब ये टाइम कितना है, टी इक्वल टू जीरो से लेके ये कितना टाइम है, अभी देखो यहां पे ये टी इक्वल टू जीरो का इंस्टेंट है, ये वाले, ये वाली लाइन को यहां से लेके यहां तक पहुंचने में कितना टाइम लगा, ये वाली लाइन, इस ए बी लाइन लिख देता हूं इसको, ए बी लाइन को यहां तक पहुंचने में कितना टाइम लगा, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया इसने, इसने डिस्टेंस ट्रेवल किया डी, इसने डिस्टेंस ट्रेवल किया डी, और कितने, कितनी वेलोसिटी के साथ वी, तो कितना टाइम हो गया डी अपॉन we. फिर इसको बाहर निकलना है, तो बाहर निकलने में फिर और कितना टाइम लगेगा, एल अपॉन we. तो इसको मैं ग्राफ बना के देता हूं आपको, आपको मैंने ये थोड़ा सा क्या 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 बताया आपको, एल अपॉन we, फिर डी अपॉन we, और फिर अनदर एल अपॉन we. तो अनदर एल अपॉन we का मतलब हो गया D plus L upon V. ये टाइम के इसमें इंटरवल्स आए हैं, मैं आपको समझाता हूं अभी, देखो ध्यान से। जब इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे ना हम, देखो ग्राफ कैसे ड्रॉ कर रहा हूं मैं, ड्रॉ करता हूं आपके साथ साथ। टाइम के साथ फ्लक्स का ग्राफ देखना जरा प्लीज। फ्लक्स की वैल्यू क्या बोली थी आपने, बी एल वी और टी। टी की पावर वन है, टी की पावर वन का मतलब होता है, टी की पावर वन का मतलब होता है स्ट्रेट लाइन, तो स्ट्रेट लाइन आ गई। ये किसका ग्राफ है, फाई टी का, विद रिस्पेक्ट टू टी, ठीक है। कितनी देर तक ये, ये बढ़ता रहेगा, फ्लक्स बढ़ता जा रहा है, कितनी देर तक, एल अपॉन we तक। फिर कांस्टेंट रहा कितनी देर तक, डी अपॉन we तक, डी अपॉन we तक कांस्टेंट रहा, और उसके बाद डिक्रीज करेगा।
कितनी देर तक, टोटल टाइम कितना लगेगा इस पूरे को बाहर निकलने में, पूरे को टोटल टाइम कितना लगा, ये टोटल टाइम है, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है, एल अपॉन वी, ये कितना है, ये वाला पोर्शन कितना है, सिर्फ इधर से लेके इधर तक का पोर्शन कितना है, D minus L upon V है वो। जितनी देर तक फ्लक्स, अगर कोई आपको बोलो कितनी देर तक फ्लक्स जीरो, कांस्टेंट रहा, तो आप बोलोगे D minus L upon V. ये तो total D, D upon V जो लिखा है वो यहाँ से लेके यहाँ तक है। एल अपॉन वी तक क्या रहा, मान लो ये टू सेकेंड्स है, ये फाइव सेकेंड्स है, फिर ये सेवन सेकेंड्स है, तो ये, ये सेवन तो है, लेकिन ये कितना आया, ये तो फाइव ही आया ना। समझ आई आपको बात, सब्ट्रैक्ट करेंगे ना तो ये तो टोटल टाइम लिखते हैं ना हम यहाँ, तो इसलिए क्या बन गया ये, देखो ध्यान से, ये क्या बना, ये टाइम क्या आया, D plus L upon V. तो ये इसका ग्राफ बनेगा और इसकी maximum value T equal to कितने पे होगी, एल अपॉन वी पे, T equal to L upon V, तो एल अपॉन वी, तो B L square, B L square is the maximum value. तो ये बन गया इसका ग्राफ। फिर अब अगर आपको पूछे उसका ग्राफ क्या बनेगा ईएमएफ का, इसका, इसका डेरिवेटिव लेना है, बिल्कुल इसका derivative D phi by D T, ये लो ऐसा, फिर, फिर जीरो और लास्ट में ऐसा। ईएमएफ इधर होगा नहीं, जब फ्लक्स कांस्टेंट है तब होगा ही नहीं, वैल्यूज वही हैं, ये एल अपॉन वी, ये डी अपॉन वी और ये D plus L upon V, ठीक है, तो ऐसा रहेगा ये। इतनी बात आपको समझ आनी चाहिए। आप देखो नेक्स्ट प्रॉब्लम करते हैं, ये तो हो गया। अब इस प्रॉब्लम में देखो, इस प्रॉब्लम में क्या दिखाई दे रहा है, ये एक ट्रायंगुलर शेप की कॉइल है आपकी। ये जब अंदर एंटर करेगी तो अंदर एंटर करते टाइम ये ऐसा आएगा, कुछ देर के बाद टी इक्वल टू ज़ीरो की कंडीशन मैंने बनाई थी पहले, अब कुछ देर के बाद ऐसा आएगा, इतना एरिया इसका अंदर आया। ये एरिया आपको पहले भी मैंने निकालना सिखाया कि ये एरिया कितना आएगा, ये वाला, ये छोटी सी ट्राइंगल जो बनी, ये कितना अंदर गया, V T, V into T, ठीक है, और ये कितना अंदर गया, ये भी वी इंटू टी, हाइट भी वी इंटू टी, क्योंकि ये आइसोसेलेस ट्राइंगल ली हुई है, तो जितना ये उतना ये, तो अगर आप इधर, इधर कट मारोगे कभी तो ये पोर्शन जितना होगा उतना ये पोर्शन होगा, ठीक है, तो इसलिए वी टी, तो इसका कितना पोर्शन अंदर, कितना एरिया अंदर गया, हाफ बेस इंटू ऑल्टीट्यूड।
Half base into altitude equal to half V square T square. ठीक है, ये किसकी वैल्यू लिखी मैंने? एरिया की। एरिया को किससे मल्टीप्लाई करो तो, एरिया को किससे मल्टीप्लाई करो तो फ्लक्स आता है बी से। तो ये आ गया आपकी फ्लक्स की इक्वेशन। कैसी आई? टी स्क्वायर याद रखना, इसमें इंपॉर्टेंट टी स्क्वायर है। तो टी स्क्वायर देर में, टी स्क्वायर की देर में ये ऐसा आएगा, तो इसका कितनी देर तक ऐसा रहेगा? ए मतलब ए अपॉन वी टाइम तक, ए अपॉन वी टाइम तक ये ऐसा ग्राफ आएगा कि फ्लक्स बढ़ता जा रहा है, फिर उसके बाद कांस्टेंट हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए इसका ग्राफ ऐसा आना है, इसका ग्राफ ऐसा आना है, मैं बनाता हूँ आगे। ये देखो, ये क्या बनाया मैंने, ये पैराबोलिक क्यों बनाया? ये पैराबोलिक इसलिए बनाया है, ये पैराबोलिक इसलिए बनाया, ये पैराबोलिक शेप होती है, ये वाली शेप आपकी पैराबोलिक है। तो ये पैराबोलिक क्यों बनाई? क्योंकि यहाँ टी स्क्वायर था। क्या इक्वेशन थी इसकी फर्स्ट की? Half B V square T square. तो टी स्क्वायर आने की वजह से, अगर टी आता तो क्या बनेगी? स्ट्रेट लाइन। टी स्क्वायर आएगा तो क्या बनेगा? Parabola. And then it remains constant, and then it remains constant, उसके बाद ये कांस्टेंट रहता है। तो ये बातें इसमें सीखने वाली हैं जो मेन है। ठीक है, तो इसमें ये जो सीखने वाली बात थी यही थी कि इसके बाद कांस्टेंट रहेगा, क्योंकि इसमें कोई विड्थ नहीं दी थी उसने मैग्नेटिक फील्ड की, कि मैग्नेटिक फील्ड तो आगे चलता ही जा रहा है। अगर विड्थ दी होती तो फिर से, फिर से आगे जाके फिर बाहर निकलने वाला भी करना, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया। लेकिन इस क्वेश्चन में दिस इज इनफ कि हमने इसको कहाँ तक स्टडी किया, कि हमने इसको देख लिया कि ये, अम, अल्टीमेटली आपका इस तरह से बनेगा। ठीक है, वो पूरा कांस्टेंट रहेगा, आगे इसमें कोई चेंज नहीं आएगी क्योंकि हमें कुछ विड्थ गिवन नहीं है। अगर मैं बात करूं इसके ईएमएफ का ग्राफ कैसा बनेगा, तो इस पोर्शन के लिए तुम इसका जब डेरिवेटिव लोगे टी स्क्वायर का तो क्या आएगा? टू टी, ये टू भी गायब हो जाएगा, तो इसका डेरिवेटिव क्या आएगा? बी वी स्क्वायर टी। तो टी आया ना, तो टी का ग्राफ कैसा आता है? टी का ग्राफ कैसा आता है? स्ट्रेट लाइन। तो यहाँ स्ट्रेट लाइन आएगा D Y by D T का, D phi by D T यानी ई टी का ग्राफ में स्ट्रेट आएगा और यहाँ कुछ नहीं आएगा, यहाँ जीरो आएगा। तो उसका ग्राफ कैसा आया वो भी बता देता हूँ आपको, वो भी बता देता हूँ। तो ये ग्राफ बनेगा आपका ई टी का। This is the graph of E T with respect to time T. ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन हमने कर लिए इस वीडियो में। Thank you very much.